हलो जी असलाम आलेकूम आज हम बनाएंगे जिंगे और गवार की फली की सबसी ये मैंने 5 प्यास ले लिए है ये मैंने 500 ग्राम गवार की फली ले लिए और ये मैंने 100 ग्राम जिंगे लिए है हमें एक चोटा कुकर ले लेना है यह मैंने चोटा कुकर लिया इसमें मैंने तेल डाला अब हम इसमें प्यास डाल देंगे इसे हमने गोल्डन ब्राउन होने तक के बुनना है हमारी प्यास गोल्डन ब्राउन हो गई है अब हम इसमें जिंगे डाल देंगे और हम साथो साथ गबार की फल्लिया भी डाल देनी है गबार की फल्ली डालने के बाद हमें अच्छी तरह सा इसे मिक्स कर लेना है ताकि इसका पानी जल जाए अब हम इसमें नमग डालेंगे एक बड़ा चमच लानमी पावडर डालेंगे देड़ चमच हम धनिया पाउडर डालेंगे इसमें और एक आधा चोटा चमच हम हम इसमें हल्दी डाल देंगे अब अच्छे से सब भी मसाले के भून लेना है हमें सबसी थोड़ी तेर भून लेनी है ताकि गवार के फली से चुटा हुआ पानी जल जाए हमें इसमें थोड़ा पानी डाल कर कुकर बन करके हमें इसमें दो सीटी लगा देनी है हमें इसे कुकर में ज़्यादा देर पकने नहीं देना है बस दो ही सीटी लगानी है ताकि हमारे गवार बग जाए धक्कर रिमो करने के बाद में ये देखिए हमारी गवार अच्छी तरह से पक गई है अब हमें इससा का पूरा पानी जला लेना है और इसे ड्राइ कर देनी है हमें इसे बुना बुना ही रन देना है ये देखिए हमारी सब्जी बन के तयार है इसे गर्मा गर्म डोटी के साथ सर्फ करें अगर आपको हमारे वीडियो पसनाते हैं तो लाइफ सब्सक्राइब करना ना पुले